कैसे हो दोस्तों, जाहिर होगा कि आप अच्छे होंगे, अगर नहीं तो कमेंट में बताना कि क्या समस्या है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में beplex forte tablet side effect के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों अगर किसी को vitamin C और विटामिन B-complex की कमी होती है तो उस समय डॉक्टर के द्वारा इस दवा को दिया जा सकता है। beplex forte tablet एक multivitamin tablet होती है जो कि विभिन्न पोषक तत्वों का संयोजक होता है। यह टेबलेट शरीर को विभिन्न विटामिन, मिनरल और अन्य पोषक तत्वों से भरपूर बनाता है। यह शरीर की ऊर्जा को बढ़ाने, नसों को मजबूत बनाने और स्वस्थ त्वचा के लिए भी उपयोगी होती है। मगर आपको बता दें कि आपको अगर डॉक्टर ने यह दवा नहीं दी है और आप बिना डॉक्टर की अनुमति की यह दवा लेते हैं तो आपको नुकसान का सामना हो सकता है। इस कारण से बिना डॉक्टर की अनुमति की यह दवा कभी भी नहीं लेनी चाहिए। आपको बता दें कि निम्न स्थिति के अंदर इस दवा का उपयोग आप कभी नहीं कर सकते। नंबर वन है डायबिटीज की समस्या। अगर आपको डायबिटीज की समस्या होती है तो आप beplex forte tablet का उपयोग न करें तो अच्छा रहेगा। अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। नंबर टू, Liver की समस्या। दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार की Liver की समस्या है या Liver की बीमारी है तो आपको बता देते हैं कि ऐसी स्थिति के अंदर beplex forte tablet use करने की सलाह डॉक्टर के द्वारा कभी नहीं दी जाती। अगर आप इस स्थिति के अंदर इस दवा का उपयोग करते हैं तो आपको side effects देखने को मिल सकते हैं। Number three, high blood pressure. दोस्तों अगर आपको high blood pressure की समस्या रहती है तो आप हमारी सलाह के अनुसार कभी भी beplex forte tablet का उपयोग न करें, क्योंकि डॉक्टर के द्वारा कभी भी इस दवा को high blood pressure की समस्या में नहीं दिया जाता है। अगर आप इस समस्या के अंदर इस दवा का उपयोग करते हैं तो आपको side effects देखने को मिलेंगे। नंबर फोर, kidney की समस्या। अगर किसी को kidney की समस्या रहती है तो उसे भी beplex forte tablet का उपयोग कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर इस स्थिति के अंदर इस दवा का उपयोग किया जाता है तो side effects देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर मरीज के surgery या operation हो चुका है तो आपको बता देते हैं कि डॉक्टर उस समय भी इस दवा को कभी नहीं लेने की सलाह देते हैं। डॉक्टर के द्वारा कहा जाता है कि इस स्थिति के अंदर दो से तीन सप्ताह तक इस दवा को नहीं लेना है। अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं तो आपको side effects नजर आ सकते हैं। इसके अलावा दवा बिना डॉक्टर की अनुमति के लेने पर भी side effects नजर आ सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आप दवा को सही समय पर नहीं लेते हैं या अन्य दवा के साथ beplex forte tablet का उपयोग कर लेते हैं या फिर अधिक मात्रा में beplex forte tablet का उपयोग कर लिया जाता है तो उस स्थिति के अंदर साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। अगर साइड इफेक्ट की बात की जाए तो वह कुछ इस तरह से होंगी। नंबर वन, रक्तचाप में उतार चढ़ाव। दोस्तों, beplex forte tablet का उपयोग करने के कारण से आपको रक्त में उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। तो आपको बता देते हैं कि यह beplex forte tablet के कारण से होने वाला एक साइड इफेक्ट होता है। नंबर टू, यकृत कार्य समस्याएं। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आप beplex forte tablet का उपयोग करते हैं और ऐसे के अंदर यकृत से संबंधित किसी प्रकार की समस्या देखने को मिल जाती है। तो आपको बता देते हैं कि यह beplex forte tablet के उपयोग के कारण से होने वाली एक समस्या है जिसे साइड इफेक्ट के रूप में जाना जाता है। नंबर थ्री, पेट की समस्या। अगर आपको पेट की समस्या नजर आती है और आप beplex forte tablet का उपयोग कर रहे हैं तो आपको बता देते हैं कि इस स्थिति के अंदर जो यह पेट की समस्या होती है यह इसी दवा का एक प्रकार का साइड इफेक्ट होता है और ऐसी स्थिति के अंदर आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उनसे बात करनी चाहिए। अगर आपका डॉक्टर किसी प्रकार की सलाह देता है तो आपको उसका पालन करना होगा और उसी के अनुसार कार्य करना होगा। नंबर फोर, जी मचलाना। दोस्तों, beplex forte tablet का उपयोग करने के कारण से कई तरह के साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं। उनके अंदर जी मचलाना भी एक होता है। इस स्थिति के अंदर क्या होता है कि जी मचलाना जैसा महसूस होता है या फिर उल्टी भी हो सकती है। अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो आप अपने डॉक्टर से बात कर सकते हैं। नंबर फाइव, उल्टी होना। दोस्तों, जब हम सफर करते हैं तो हमारे अंदर उल्टी होने की समस्या देखने को मिल जाती है, मगर आपको बता देते हैं कि beplex forte tablet का उपयोग करने के कारण से भी उल्टी होने की समस्या देखने को मिलती है और यह एक प्रकार का साइड इफेक्ट होता है। नंबर सिक्स, अपचे। दोस्तों, अपचे की समस्या होना भी काफी अधिक भयानक समस्या मान सकते हैं और आपको बता देते हैं कि beplex forte tablet का उपयोग करने के कारण से होने वाला एक साइड इफेक्ट अपचे भी होता है। नंबर सेवन, पेट में दर्द। दोस्तों, अगर आपके पेट के अंदर दर्द होता है और आपने अभी-अभी beplex forte tablet का उपयोग किया है तो आपको बता देते हैं कि यह इसी दवा के कारण से होने वाला एक साइड इफेक्ट होता है। नंबर एट, त्वचा की खुजली। दोस्तों, त्वचा के अंदर खुजली होना भी एक साइड इफेक्ट मान सकते हैं। अगर आप beplex forte tablet का उपयोग करते हैं और आपको त्वचा में खुजली देखने को मिलती है तो आपको बता देते हैं कि यह भी एक प्रकार का साइड इफेक्ट होता है। नंबर नाइन, लाल चकत्ते।
दोस्तों, त्वचा के अंदर कई प्रकार की लाल चकत्ते बन जाते हैं। अगर आप beplex forte tablet का उपयोग करते हैं और आपको इस प्रकार के चकत्ते देखने को मिलते हैं तो यह भी एक प्रकार के साइड इफेक्ट के रूप में जाने जाते हैं। नंबर इलेवन, सिर दर्द। दोस्तों, beplex forte tablet का उपयोग सही तरह से नहीं करने के कारण से सिर दर्द की समस्या बन सकती है, जिसे एक साइड इफेक्ट के रूप में जाना जाता है। अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो उसी समय डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर से बात करें। जैसा डॉक्टर आपको बताता है उसका पालन करें और उसी के अनुसार कार्य करें। आदि सभी ऐसे साइड इफेक्ट होते हैं जो कि इस दवा को लेते समय आपको देखने को मिल सकते हैं। आपको बता दें कि आपको बिना डॉक्टर की अनुमति के यह दवा नहीं लेनी। मतलब यह है कि पहले डॉक्टर से बात करें और फिर इसका उपयोग करें। अगर किसी तरह का साइड इफेक्ट नजर आता है तो आपको डॉक्टर से इस बारे में बात करनी चाहिए। आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि हम इस दवा को लेने की आपको सलाह नहीं दे रहे, बल्कि आपको जानकारी दे रही हैं। तो जितना हो सके उतना डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इस दवा का उपयोग करें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।